हमारे ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के मॉडर्न फिलोसोफर श्री अर्पित बाला ने एक बात ये कही थी कि निहायती बदचलन और गलीच औरतें काफ़ी हॉट होती हैं। अब भाई मैंने इसे रिफ्रेश कर दिया है, but you get the gist. जहाँ भाई उसी के साथ हसीन दिलरुबा को मैंने बहुत समय पहले ही ऐसे ही चला के देखा हुआ था किसी और नीयत से, जहाँ मैं देखने तो कुछ और आया था मगर साथ लेकर कुछ और गया, एक अच्छी कहानी। जहाँ उसी के दौरान मुझे इस बात का एहसास हुआ कि जो classic pulpy B grade cinema हमेशा से इंडिया के पास रहा है उसे भी रिस्पॉन्सिबली अडेप्ट किया जा सकता है। एंड उन्हीं कुछ दो चार चीज़ों की वजह से Phir Aayi Hasseen Dillruba के लिए मैं एक्साइटेड था, जहां मेरा दिल सही जगह पे तो है मगर मेरी नीयत भी गलत गलियों में घूम आती है, जिसको लेकर मैं ये कहूँगा कि Phir Aayi Hasseen Dillruba पहली वाली जितनी अच्छी तो नहीं है पर ठीक है। जहां अपने सीक्वल में स्पॉइलर अलर्ट देते हुए ये कुछ यूं शुरू होती है कि पहली मूवी के कॉन्टिन्यूटी को बरकरार रखते हुए भाई इसमें कई साल बीत चुके हैं। रानी और रिशु इस दुनिया से छुप छुपाकर अपना गुजर बसर कर रहे हैं आगरा में, इस उम्मीद में कि एक दिन जब पैसे इकट्ठा हो जाएंगे तो ये अपने प्यार को एकदम खुले में थाईलैंड में जी सकेंगे, जहां भाई इन्हें किसी भी पुलिस प्रशासन या फिर डर का सामना नहीं करना होगा कि अभी मेरा अतीत आकर मुझे ले डूबेगा। पर तभी एक नई जिंदगी इनके पास आने ही वाली थी कि उससे पहले इनका अतीत सामने आ गया। मृत्युंजय प्रसाद ए के मोंटू मामा, जो कि पिछली मूवी में नील के सगे चाचा के तौर पे इस मूवी में दिखाए जा रहे हैं, उन्होंने इस केस को पर्सनली ले लिया है और ऋषि को ढूंढ रहे हैं ताकि वो सबको इंसाफ दिला सके। जिनके बीच में फिर अभिमन्यु पंडित आते हैं, जिन्हें रानी से सच्चा वाला प्यार हो जाता है और वो भी ऑब्सेशन वाला। और रानी और ऋषि अपनी करंट स्टेट को देखते हुए अभिमन्यु को एक स्केप गोट बनाना चाहते हैं कि भाई इसके साथ साथ वो कुछ पल ऐसे गुजार लेंगे ताकि पुलिस को ये शक खत्म हो जाए कि भाई हाँ अब ये लड़की मूव ऑन कर चुकी है और ऋषु सच में एग्जिस्ट नहीं करता। पर किसी को क्या ही पता था कि भाई आगे कहानी में अभिमन्यु भी हरामियों का हरामी निकलेगा और प्यार के जुनून के चलते वो भी वो हर कई हद को पार करने के लिए तैयार हो जाएगा। तो as a concept it sounds very good, जिसके एंड में एक छोटा सा सरप्राइज भी है। परंतु जैसे इवेंट्स अनफोल्ड होते हैं इस रोमांटिक थ्रिलर में वो काफी सरफेस लेवल की कन्वीनियंट कहानी नजर आती है जो कि एक्साइट नहीं करती। ये बात बहुत अच्छी है कि इन्होंने स्टेक्स काफी बड़े किए हैं, रानी की दुनिया काफी बड़ी की है, पुलिस प्रशासन भी काफी बड़े स्केल पे इसके बड़ा केस बना दिए हैं, पर जिस बेयर मिनिमम Logic के साथ वो इसे अप्रोच करते हैं वो रीजनेबल नजर नहीं आता कि यार ऐसा किस तरीके से दिखा रहे हो, क्योंकि जहां से हम आते हैं वहां हम जानते हैं कि प्रशासन का ईगो भाई हर्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर उन्हें बुरा लग गया तो भाई आप पाताल में ही क्यों ना छुप जाओ, वो आपको ढूंढ के निकाल लेंगे। और ये बंदा तो भाई रानी के कितने पास रहता है, कोचिंग चला रहा होता है, लोग इससे मिल रहे होते हैं, पिज्जा डिलीवरी कर रहा होता है, मैकेनिक होता है, और फिर भी लोग इसे दो किलोमीटर के दायरे में ही नहीं पकड़ पाते कि वो है कहाँ पे। बहुत ही कन्वीनियंट था वो कि भाई देख के फील होता है कि यार ऐसे कैसे निकल जा रहा है यहाँ पे। लेकिन फिर भी इतना अनसेटिस्फाइंग होने के बावजूद भी मैं इसकी तारीफ करना चाहूंगा कि भाई भले ही मूवी एट बेस्ट मीडियोकर ही क्यों ना हो, आपको बहुत सरप्राइज ना करती हो, थ्रिलर होने के बावजूद भी बहुत थ्रिल ना देती हो, पर जो bold Indian B grade films का जो जॉनरे को स्क्रीन पे ये जिंदा करती है, उस कोशिश के लिए इसकी सराहना तो बनती है, क्योंकि they are responsible. It's not like कि यार B-Grade मूवी है तो भाई कहानी छोड़ के सेक्स उक्स ही डाल दो इसमें। हिचकॉक का ही कहना है ना कि भाई असली मजा वो बैंग में नहीं बल्कि वो एंटिसिपेशन को भाई लंबे समय तक देखने में है, और वो चीज़ मूवी के फर्स्ट हाफ में बखूबी नजर भी आती है। जो इसकी चीकी cinematography और पॉपी कलर्स हैं वो बहुत हार्ड कॉम्प्लीमेंट करते हैं रानी की प्रोवोकेटिवनेस को। मतलब कि I don't think कि किसी ने तापसी पन्नू को उस नज़र से देखा होगा, पर वो जैसे तोते की तरह शाइन करके आती है ना, क्या कड़क लगती है। I mean यार I am sorry इस तरीके से नहीं बोलना चाहिए, पर it's wild यार, पूरा मरमेड इफेक्ट हुआ है मुझे, टिपिकल भाभी लेवल फैसिनेशन, जिसमें भाई तापसी पन्नू बखूबी अपने अपील को समझी हुई हैं और वो कॉस्ट्यूम डिजाइन से लेकर आज तक प्रमोशंस में भी वो उसी तरीके से नजर आ रही हैं कि जो अपील उन्होंने मूवी में डिलीवर की है। जहां पे भाई समझो समाज इन्हीं तरीके की औरतों से दूर रहने को कहता है, इन्हें आइडियलाइज नहीं करने को कहता है, क्योंकि बर्बाद करने वाली औरत एट इट्स पीक बेस्ट। जहां पे ये तापसी पन्नू की तारीफ तो बनती ही है, और इसी के साथ जो cinematography भी भाई इन्हें कॉम्प्लीमेंट कर रहा होता है, क्या कमाल का काम हुआ है वहां पे। और उसी के साथ साथ अपने नए टैलेंट मिस्टर सनी कौशल के परफॉर्मेंस भी मुझे अच्छी लगी। मैं कुछ ज़्यादा ही इन्वेस्टेड था इस मूवी में तो सब कुछ प्रिडिक्ट तो कर ही लिया था, पर फिर भी इनके स्क्रीन पर रहने से ये काफ़ी एब्जॉर्बिंग परफॉर्मेंस देते हैं। Good for him. अनुजी के साथ विक्रांत मासे, जो कि पहली मूवी में जब चीट होने के बाद काफ़ी कोल्ड ब्लडेड साइको नहीं हो गए थे, तो वो साइकोपना नज़र नहीं आता, बस क्लीशे डायलॉग्स ही सुनने को मिलते हैं, जो कि समझ में आता है मूवी के थीम के साथ काफ़ी मैच करता है, बट ऐसा कुछ खास नहीं हुआ। परफॉर्मेंस सही निकल गई उनकी, जो कि थोड़ा सा कन्वीनियंट ज़्यादा था, जहाँ पे मैं मैं फील कर रहा था कि यार थोड़ा सा पहले वाले की तरह व्हाट the fuck वाला मोमेंट होता है ना कि यार पागल है क्या कर रहा है यार बस कर दे, वो साइकोपना यहाँ पे नहीं देखने को मिला, जिसमें सनी कौशल थोड़ा सा ज़्यादा स्टैंड आउट करते हैं। विक्रांत मासे के कैरेक्टर की कमियां मैं उनके राइटिंग में ही बोलूंगा कि वो पोटेंशियल जी नहीं पाए जो एक्चुअली में उनके किरदार को जीना था। जिसके साथ जिमी शेरगिल को जो प्रॉमिस किया गया था ट्रेलर में कि भाई मामला बहुत ही पर्सनल होने वाला है, वो बहुत डिसअपॉइंट करता है, क्योंकि वो आ तो गए हैं मगर क्या ही कर रहे होते हैं, और बीच में आदित्य श्रीवास्तव भी एग्जिस्ट कर रहे हैं पर क्यों ही है, बहुत कुछ खास इनपुट नहीं है कि कहानी के डायनामिक्स को पूरा उलट पलट दे। जहां पे ये वही बात है कि भाई अच्छे एक्टर्स होने की वजह से इन सब की स्क्रीन प्रेजेंस इररेजिस्टेबल तो है, बट इतनी कंपेलिंग भी नहीं है कि अपने रहने को जस्टिफाई कर सके, जिसकी मेन कमी मैं राइटिंग को ही बोलूंगा कि बहुत थ्रिलिंग नहीं है। बाकी overall it's not a worthy sequel, but it reminded me of those old Saras Salil magazines जो मैंने बहुत पहले पढ़ी थी कि भाई इन्हें भी रिस्पॉन्सिबली अडेप्ट किया जा सकता है। अब भले ही वो किंकीनेस एंड में आते आते चली क्यों ना जाती हो, इन कहानियों की अपनी एक जगह है जिन्हें एक फेज के बाद सब डाउन जरूर देखते हैं, बट ये जो इतना बड़ा कल्चर और स्टोरीज पड़ी हुई हैं अपने पास, उन्हें भी लाइव एक्शन में कोई ना कोई जगह तो मिलनी चाहिए, ऐसा मैं मानता हूं। जहां इनके अटेम्प्ट्स भले ही सेटिस्फाइंग क्यों ना हो, गलतियां सबसे होती हैं, एटलीस्ट कंटेंट गैलरी में हमारे पास डाइवर्सिटी तो रहेगी एंड फिल्म मेकिंग में भी bold चॉइसेस लेने पे एक उम्मीद रहेगी कि ओके ये भी हो सकता है। जहां भी इस एडवेंचरस जॉनरा की बहुत इज्जत तो नहीं होती क्योंकि भाई उनमें कहानियां नहीं होती, मेन माल ही होता है, पर ऑल thanks to अपने दिनेश पंडित एंड इसके मेकर्स जिन्हें लगा कि भाई हम इन स्टोरीज को जिम्मेदारी पूर्वक इस pulpy किंकी टेम्प के साथ भाई दिखा सकते हैं, जो कि भारतीय सिनेमा के इतिहास में कहीं बेइज्जती के कारण खोती जा रही थी। बाकी तुम अपनी ओपिनियंस बताओ कि अगर तुमने मूवी देखी है तो कैसी लगी है एंड तुम्हें ये तापसी पन्नू भाभी मटेरियल टाइप में कैसी नजर आती है। अपनी ओपिनियंस में जरूर बताना एंड थोड़ा सहज होकर बताना। बाकी तब तक के लिए मैंने डेडपूल एंड वुल्वरीन मूवी के भाई क्वेश्चंस के ऊपर भी बात की है, जिसके लिए आप मेरे वाली वीडियो को जरूर चेकआउट कर लेना, तुम्हें सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। मगर तब तक के लिए देखते रहिए PJ Explained.